और बीएड होने के बावजूद इसका रिजल्ट आ गया, जबकि कहा गया कि सिर्फ डीएलएड वालों का रिजल्ट दिया जाएगा, डीएलएड वालों का रिजल्ट भी दिया गया, लेकिन बीच में अब इनका ये बीएड की हुई है, ऐसा भी नहीं है कि आप डीएलएड भी किए हुए हैं।
नहीं, नहीं, मैं डीएलएड नहीं की हुई हूँ।
डीएलएड नहीं की हुई है, आप सुन रहे हैं, डीएलएड नहीं की हुई है, सिर्फ बीएड है, उसके बावजूद भी इसका रिजल्ट आ गया।
रिजल्ट होगा ही नहीं। पहले इच्छा शक्ति समाप्त हो चुकी थी, इसमें नहीं होगा। लेकिन जब इनका जब चेक किए रिजल्ट, तब देखे इसका रिजल्ट है। बार बार चेक किए, दूसरे तीसरे मोबाइल में डाउनलोड करके चेक किए।
कहीं एक, एक बार गलती हो सकता है,
एक बार गलती हो सकता है, इसको बोले, मेरे दोस्त सब उनको बोले जो रिजल्ट हो गया, बोले कि ऐसा हो ही नहीं सकता है।
बीएड है। अगर हम बी डीएलएड रहते, अगर मेरे जगह कोई स्टूडेंट डीएलएड रहता, तो मेरा अगर रिजल्ट हो गया, उसका अगर रिजल्ट हुआ होता, तो कम से कम उसको तो जॉब लग जाते।
हम्म। उसको तो जॉब होता।
मेरे जगह हम बीएड बीएड वाला का रिजल्ट आउट करके ये तो सरकार सीधा-सीधा मतलब कि जॉब को जो है ना ख खा रहा है,
हम्म, हम्म,
सरकार एक गलती सुधार सकती है।
एक सीट बर्बाद कर रही है।
हम्म, कैसे?
कैसे सुधार सकते हैं हम बता रहे हैं कि वन टू फाइव में जो बीएड अभ्यर्थियों का जो रिजल्ट हुआ है, उसको सिक्स टू एट का वैकेंसी में डायरेक्ट उसको जो इस रिजल्ट के माध्यम से उसको बहाली कर देना चाहिए।
और काउंसलिंग के डेट में गई और काउंसलिंग करवाने के लिए जैसे ही गए तो वहाँ पर बीओ, डीओ जो भी ऑफिसर्स थे, सब बोले कि बीएड वाला को नहीं लेगा। तो बोले जब बीएड वाला को लेगा ही नहीं, तो रिजल्ट क्यों आउट किया?
तो रिजल्ट क्यों आया?
इसका मतलब है कि यहाँ पर बहुत सारा धांधली हुआ है।
नमस्कार, मैं हूं रिंकेश और आप देख रहे हैं SM News Live. BPSC tree मतलब शिक्षक बीपीएससी वाले का परीक्षा आ, हुआ और रिजल्ट 19 तारीख को आ गया। रिजल्ट प्रकाशित हुआ। रिजल्ट आने के बाद ढेर सारा अफवाह उड़ने लगा ये रिजल्ट गलत है, और क-, कुछ लोग सही भी थे, लेकिन अ, अधिक लोगों के मन में था कि ये सही है गलत है, क्योंकि मैथ का रिजल्ट आया तो देख, देखने को मिला कि एक रूम के सभी बच्चे पास हो गए हैं। ऐसा ही ढेर सारा, अ, यूट्यूब पे, फेसबुक पे और व्हाट्सएप पे ढेर सारा ऐसा अफवाह चलने लगा। लेकिन सच्चाई क्या है उससे मैं आज आपको रूबरू करवाऊंगा। हमारे एक साइड आप देख पा रहे होंगे वही एस्पिरेंट है जो इस बार एग्जाम दे के आई है। एग्जाम दी, रिजल्ट आया, लेकिन एक चीज मैं आपको बता दूं, इस बार कहा गया कि बीएड वालों का सस्पेंस है, बीएड वालों का रिजल्ट नहीं दिया जाएगा वन टू फाइव में। अब, आ, ये जो हमारे साथ में आप देख पा रहे होंगे एक चेहरा, ये भी बीएड की हुई है। अब बीएड की हुई है, ये निश्चिंत थी, एग्जाम तो दे के आ गई क्योंकि ये निश्चिंत थी रिजल्ट तो आएगा नहीं, लेकिन जब चेक किया गया तो रिजल्ट आ गया। रिजल्ट किसका आया था? रिजल्ट डीएलएड वाले का आया था, लेकिन बीएड में भी इनके बीएड वालों का भी रिजल्ट आ गया। तो ये एक, अ, समझने वाला विषय है। क्या नाम है दीदी आपका?
मेरा बंटी कुमारी नाम है।
आप बीएड किए हुए हैं?
जी, मैं बीएड की हुई हूँ। 2019 से ही मैं सीटेट पास की हूँ। अ, लगातार मैं चार ब मत 4 बार सीटेट अ, वन टू फाइव और सिक्स टू एट दोनों पास करके बैठी हुई हूँ कि इंतज़ार में कि अब जॉब होगा तब जॉब होगा।
हम्म।
और इसके बाद जब सरकार बीपीएससी के लिए बोला तो फिर हम लोग इसके लिए भी तैयार हो गए कि अब बीपीएससी दे करके एग्ज़ाम बन मतलब देंगे तो सरकारी टीचर बन पाएँगे, पहले से अच्छा टीचर बनेंगे, जॉब भी अच्छा लगेगा।
हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन जब एग्ज़ाम दिए, एग्ज़ाम का प्रिपरेशन कर रहे थे, पूरा अच्छा से तैयारी कर रहे थे और तैयारी भी बहुत अच्छा हो गया तो 11 तारीख को जजमेंट आया। उसके बाद फिर हुआ कि हम लोग का एग्ज़ाम होगा कि नहीं होगा, इस सस्पेंस में थे।
ये हाँ।
हाँ, उसके बाद फिर एग्ज़ाम भी हो गई, तो किसी तरह से मन को मना करके एग्ज़ाम भी दिए। एग्ज़ाम भी बहुत अच्छा गया और उसके बाद तो सुप्रीम कोर्ट में जो मैटर अभी चल ही रहा है, तो उसके बाद हुआ कि कि अब एग्ज़ाम जो दे रहे हैं, तो उसमें अच्छा नंबर भी मेरा 70 प्लस आ रहा है।
हम्म हम्म।
फिर भी ये था कि अब तो बीएड वाला को लेगा नहीं, तो एक द एक तरह से मन को ये कर लिए थे कि चलो नहीं होगा तो नेक्स्ट अब कब मतलब कि जो आएगा हाँ, बीएड में जो 6 टू 8 आने वाला है, चाहे जो भी तो आगे के लिए अब करेंगे।
बीएड का वैकेंसी देगा बाद में।
अब तो ये मतलब कि मन को संतुष्ट कर लिए थे।
हम्म
लेकिन जब रिजल्ट आया 19 को, तो 19 को जब रिजल्ट आया तो ऐसे ही मतलब न्यूट्रल थे कि हमको ये नहीं लग रहा था कि मेरा नहीं आएगा, ये मान लिए थे कि नहीं आना है।
हम्म। हाँ।
लेकिन जब मतलब कि देखे रिजल्ट सब देख रहा था, तो मेरा भाई रिजल्ट मेरा भी देखा, तो ये हमको बोला कि तुम्हारा आ गया है रिजल्ट।
हाँ। अच्छा।
हाँ, तो फिर हम सोचे कि नहीं ये तो ऐसा तो नहीं हो सकता है क्योंकि बोला है कि बीएड वाला को नहीं आएगा। फिर हमको लगा कि हो सकता है कि कट ऑफ सुन रहे हैं कि ज़्यादा आ गया है, तो बीएड और डीएलएड जो भी व्हाटएवर जो भी है, मतलब उसका दोनों को मिला कर के रिजल्ट आया है।
हम्म
जब हम अपना रिजल्ट चेक किए तो मेरा भी आया हुआ था, उससे पहले जब आंसर किया आया था, वो जब मिलाए थे तो मेरा 70 प्लस आ रहा था।
अच्छा।
तो हमको लग रहा था कि सुप्रीम कोर्ट का कुछ जजमेंट ऐसा आएगा तो फिर हो जाएगा। और जब सब बोली दोस्त लोग भी तो कुछ ना कुछ तो मज़ाक भी उड़ाई, कुछ बोले कि जाओ जब नंबर आके ये आया है रिजल्ट तो काउंसलिंग करो हाँ, काउंसलिंग जाके करवाओ।
काउंसलिंग करवा लो। हाँ।
तो मैं सारा डॉक्यूमेंट्स मतलब कि रेडी करके और काउंसलिंग के डेट में गई और काउंसलिंग करवाने के लिए जैसे ही गए तो वहाँ पर बीओ डीओ जो भी ऑफिसर्स थे, सब बोले कि बीएड वाला को नहीं लेगा।
हम्म।
तो बोले जब बीएड वाला को लेगा ही नहीं तो रिजल्ट क्यों आउट किया?
तो रिजल्ट क्यों आया?
इसका मतलब है कि यहाँ पर बहुत सारा धांधली हुआ है। जब उसके पास सॉफ्टवेयर प्रॉपर ढंग से स मतलब कि नहीं मतलब ठीक था, जब इतना खामियाँ इसमें आ रही है, तो सरकार को कुछ देर से ही सही लेकिन प्रॉपर ढंग से तो रिजल्ट देना चाहिए था ना। अब ये क्या कि इतना अभ्यर्थी को मायूस करके, इतना मतलब कि परेशान करके सरकार ये क्या चाहती है? ये तो पॉलिट ये सबसे मतलब बड़ी चीज़ है कि सरकार जो है ना कहीं न कहीं अ, बच्चा के साथ में गलत कर रही है अपना पॉलिटिकल जो भी है रोटी सेकने के लिए। तब से इस पर केंद्र सरकार को भी ध्यान देना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट को भी देना चाहिए, क्योंकि अगर कोई भी बच्चा गरीब घर से आता है, इतना सारा एग्ज़ाम मतलब कि पैसा किसी तरह से अरेंजमेंट करके और बीएड करता है, जो भी किया है।
हम्म हम्म।
कम से कम ये नोटिफ़िकेशन जब पहले आई थी, तो सरकार को तो इस पर संज्ञान लेना चाहिए ना कम से कम, कि हाँ, चलो जो भी इतना दिन से आदमी इंतज़ार कर रहा है, कितना का आदमी कितना आदमी इसके लिए परेशान है।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, इतना इत आदमी परेशान है, जब सुप्रीम कोर्ट का जब अभी चल रहा है मैटर तो सरकार को इसको रोक कर के रखना चाहिए था।
नहीं, रोक के रखा भी, लेकिन अब इक्का दुक्का बीएड का रिजल्ट आ गया। हमारे साथ में अभी मनीष जी भी हैं, इनके भाई हैं। बाकी अभी आप सुन रहे थे बीएड है और बीएड होने के बावजूद इसका रिजल्ट आ गया, जबकि कहा गया कि सिर्फ डीएलएड वालों का रिजल्ट दिया जाएगा, डीएलएड वालों का रिजल्ट भी दिया गया, लेकिन बीच में अब इनका ये बीएड की हुई है, ऐसा भी नहीं है कि आप डीएलएड भी किए हुए हैं।
नहीं, नहीं, मैं डीएलएड नहीं की हुई हूँ।
डीएलएड नहीं की हुई है, आप सुन रहे हैं, डीएलएड नहीं की हुई है, सिर्फ बीएड है, उसके बावजूद भी इसका रिजल्ट आ गया। अब सस्पेंस सुनिए, अब कैसे क्या लगा आपको कि आप रिजल्ट देखने लगे? आपको पता था पहले से कि धांधली होगा क्या?
देखिए, सबसे पहली बात है कि सरकार जिस तरह से आ, ये जो है निकाले थे वैकेंसी वन टू फाइव में जैसे प्राइमरी टीचर के लिए one to five six to eight one to five में जो है डीएलएड और बीएड दोनों को लेंगे।
हम्म, हम्म, दोनों को लेंगे।
तो जब इनका रिजल्ट आया बीपीएससी का तो उसमें मेरे परिवार के भी कुछ सदस्य थे और कुछ डीएलएड वाले बीएड वाले तो मैंने सभी का चेक किया।
डीएलएड वाले।
तो कुछ लोग डीएलएड वाले भी पास हुए हैं मेरे परिवार के। और जब इनका लास्ट में रोल नंबर चेक किया तो लेकिन हम तो पहले पता था सब बोल रहे थे और न्यूज़ में भी दे रहा था बीएड वाले का रिजल्ट होगा ही नहीं। तो हम लोग तो क्लियर थे, रिजल्ट होगा ही नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल।
पहले इच्छा शक्ति समाप्त हो चुकी थी, इसमें नहीं होगा। लेकिन जब इनका जब चेक किए रिजल्ट, तब देखे इसका रिजल्ट है। बार बार चेक किए, दूसरे तीसरे मोबाइल में डाउनलोड करके चेक किए।
कहीं एक एक बार गलती हो सकता है,
एक बार गलती हो सकता है, इसको बोले, मेरे दोस्त सब उनको बोले जो रिजल्ट हो गया, बोले कि ऐसा हो ही नहीं सकता है। मतलब भर रात लगभग ग्यारह बजे तक हम जो है दोस्तों सबको बताए, तो बोला कि रिजल्ट ऐसा नहीं, गलत गलत दिख रहा है।
बीएड वाले का कैसे रिजल्ट हो जाएगा? हाँ।
इसको बताए, बोला कि ऐसा नहीं हो सकता, सरकार जब बोली तो रिजल्ट नहीं होगा। तब दो रोज तीन रोज के बाद देखिए बहुत सारा ऐसा स्टूडेंट सब जो है आ रहा है जिनका जो है बीएड वाले का रिजल्ट हो गया है। बहुत स्टूडेंट का जब रिजल्ट बैठिए, रिजल्ट आ गया है तो हम भी परेशान हो गए। बोले कि ठीक है कोई बात नहीं, रिजल्ट हो गया तो एक काम करो, बोले केस जो है कोर्ट में केस चलिए रहा है तो सारा डॉक्यूमेंट तैयार कर लो। और जो है फिर जो वहाँ पर काउंसलिंग के लिए डेट दिया, काउंसलिंग के लिए जो हम लोग जो है तैयारी करते हैं चलेंगे।
काउंसलिंग में क्या हुआ?
काउंसलिंग में गए, काउंसलिंग में तैयारी करने के लिए देखिए ना सारा रिजल्ट यहाँ पर सब कुछ, हाँ ये देखिए ये सारा कुछ है।
ये ये रहा। हाँ। हाँ, हाँ।
ये सब जितना कुछ मांगा गया था कि वाटर मार्क, आधार कार्ड जितना वाटर मार्क है उसका दोनों प्रति, दो प्रति देना, फोटो देना है।
फोटो हाँ, हाँ।
ये रिजल्ट शीट का जो है ये ये प्रति है दोनों का, इस ये भी देना है।
वो भी देना है।
दो दो सेट में ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ गए, सारा चीज ले लिया, बायोमेट्रिक लिया, ओटीपी लिया, सारा चीज लेने के बाद वहां पर पूछा गया कि आपका बीएड है कि डीएलएड है?
हाँ।
बोले कि बीएड है। मेरा जो था बीएड था, डीएलएड तो हम किए नहीं, ये नहीं किए है। तो बोला कि डीओ साहब उधर से आए, बोले कि नहीं इसको जो है ना नहीं लेना, इसको जो है ना बीएड वाला, बीएड वाले का नहीं लेना है।
बीएड वाले का नहीं होगा।
अब देखिए सबसे बड़ी बात यहाँ पर है, भाई हम शिक्षक बनने के लिए हैं, हम तो अभी ऑलरेडी शिक्षक हैं, 2013 से हैं, 2014 में ज्वाइनिंग लिए हैं। अब देखिए, ये लोग शिक्षक हैं, हम आम पब्लिक हैं।
हम्म।
वो डीओ साहब, बीओ साहब जो भी लगाए वहाँ पर सब जो भी आला अधिकारी है वो सरकार के हैं।
हम्म।
उस सरकार के जो सरकार निर्देश देती है उसी के अनुरूप ये सब चलते हैं, काम करते हैं।
काम करते हैं।
अब सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर ये है, जब यदि बीएड वाले को सुप्रीम कोर्ट से आदेश दिया गया कि बीएड वाले को नहीं लेगा वन टू फाइव, तो बीपीएस बीपीएससी अतुल कुमार जो है ये रिजल्ट कैसे जारी किया?
तो फिर रिजल्ट कैसे हुआ?
अब पहला सवाल ये है। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जिनमें बहुत सारे कहा गया, बहुत सारे बच्चे स्टूडेंट का हम देखे ओएमआर सीट में जिसको 35 नंबर 40 नंबर है उसको रिजल्ट नहीं हुआ, उसको रिजल्ट हो गया, जिसको बावन नंबर 50 नंबर उसको रिजल्ट नहीं हुआ।
हाँ, ये भी देखने को मिला है कि एक अभी एक अभी कल कल मैं इंटरव्यू देख रहा था, एक पटना का बच्चा है, उसका उनचास नंबर है और उसकी सिस्टर का भी उनचास नंबर है, लड़का का हो जाता है और लड़की का नहीं हो रहा है,
मेरे पास है ऐसा सर, ये ऐसा है मेरे सामने। हम लोग भी शिक्षक संघ में सर बता देते हैं आपको कि मैं टीचर हूँ, शिक्षक हूँ और बिहार पंचायत नगर प्रारंभिक शिक्षक संघ का जिला सोशल मीडिया प्रभारी सुपौल का हूँ।
जबकि सेम का।
तो हम जो है बिहार के तमाम जिले, तमाम प्रखंड से सभी बहुत सारे शिक्षक से जुड़े हुए हैं। हमारे प्रदेश अध्यक्ष आनंद कौशल सर हैं, प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष पंकज जी हैं। तो तो हम लोग ग्रुप से जुड़े हुए हैं, सारा चीज हम लोग का जो है ना आदान प्रदान होते रहता है ग्रुप में।
अच्छा, वो तो हाँ,
देखे बोले कहीं तो हम इसको जो है चेक भी किए, ऐसा नहीं कि वैसे अफवाह समझ के हम उसको चेक किए, उससे बात किए, फोन पर क्रॉस चेक किए।
क्रॉस चेक हुआ।
जब क्रॉस चेक किए तो देखिए सही बात है। हमको तो आश्चर्य लग रहा है, ये जो है सरकार जो है, या सरकार जो नीतीश कुमार है, आ, इनका जो है आला अधिकारी बीपीएससी वगैरह जो भी है सब तो इनका ही है।
हाँ, हाँ,
अब एक बात बताइए, बुलेट ट्रेन है, बुलेट ट्रेन को चलाने के लिए सबसे पहले बढ़िया मरम्मत मजबूती के साथ पटरी की आवश्यकता, रेल की आवश्यकता होती है, उस पर बुलेट ट्रेन चलती है।
हाँ,
लेकिन ये बीपीएससी जो है अतुल कुमार और नीतीश कुमार, ये राजनीति के चक्कर में 2024 के चुनाव को लेकर के इतना ज्यादा अंधे हो गए, इतना ज्यादा अंधे हो गए, इनको जो है ना बिना पटरी का रेल चला रहे हैं, जिसके कारण बिना पट जमीने पर चला रहे हैं, हवा में चला रहे हैं, किसमें चला रहे पता नहीं, जिसके कारण भयंकर एक्सीडेंट हो रहा है।
जमीने पे।
अभी सामने है ढेर सारे आपको उदाहरण है, कोई छुपा हुआ है सामने में है ना।
अभी एक चीज बताइए मनीष जी, यहाँ पे बीएड वाले का रिजल्ट हो गया है, डीएलएड वाले का अगर रिजल्ट, अभी तो सरकार सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है इसका केस, अभी डीएलएड वाले का अगर इसके जगह पे हुआ होता, एक जॉब तो चला गया, एक जॉब अगर इनके जगह पे, आपके जगह पे
निश्चित।
जी, वही मेरा
अगर अगर डीएलएड वाले का होता रिजल्ट आता, उनको तो जॉब मिलता, एक जॉब तो खा गई सरकार।
कहने का कंसर्न ये है कि जैसे अभी हम बीएड हैं, अगर हम बीए डीएलएड रहते, अगर मेरे जगह कोई स्टूडेंट डीएलएड रहता, तो मेरा अगर रिजल्ट हो गया, उसका अगर रिजल्ट हुआ होता, तो कम से कम उसको तो जॉब लग जाते।
हम्म। उसको तो जॉब होता।
मेरे जगह हम बीएड बीएड वाला का रिजल्ट आउट करके ये तो सरकार सीधा-सीधा मतलब कि जॉब को जो है ना ख खा रहा है, एक सीट बर्बाद कर रही है।
हम्म, हम्म, हम्म।
ऐसा-ऐसा बहुत सारा मेरी पटना से मेरी दोस्त लोग भी फ़ोन की थी, उसका वो भी बीएड है, सस्पेंस में कि तुम्हारा रिजल्ट हुआ? तो हम बोले हाँ, मेरा भी हुआ। तो वो बोली मेरा भी हुआ। ऐसे हाँ, हाँ, जी।
अच्छा, उनका भी हुआ है, वो भी बीएड है।
मेरी बहुत सारी ऐसी दोस्त है जिसका जिसका बीएड है, बस बीएड ही की है, डीएलएड नहीं की है।
हाँ। अच्छा।
हाँ, लेकिन फिर भी उसका रिजल्ट आता है। तो वो लोग हमसे मतलब पूछी कि तुम्हारा भी आया, किसका-किसका आया? तो वो लोग को ये नहीं लगा कि मतलब कि क्लियर होना चाह रही थी कि अम, बस मेरा ही आया है और किसी का भी आया है। ऐसे करके मेरे ग्रुप में ही 4-5 लड़की है जिसका बीएड वाला हाँ, ब बीएड है फिर भी रिजल्ट आया।
बाकी का नहीं आया है,
बहुत सारे ऐसे भी दोस्त लोग हैं जिसका अच्छा नंबर आया है, बीएड है तो रिस अ, रिजल्ट नहीं आया।
नहीं आया।
हाँ।
ये देखिए क्या धांधली है। ये बिहार सरकार आपको देखनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे बीएड है और रिजल्ट आ जा रहा है, और डीएलएड वाले का, अ, को अच्छा खासा नंबर होने के बावजूद भी रिजल्ट नहीं है। ये भी है, ये भी देखने को मिला है।
जी, नहीं है। देखिए, आप जो अभी बात बताए, बहुत अच्छी बात बताए कि सरकार जो है कुछ न कुछ इसमें गलती कर रही है और बहुत बड़ा गलती किए हैं, जो बीएड का रिजल्ट देकर के डीएलएड अभ्यर्थियों के साथ धोखा किया।
हम्म। धोखा हुआ है।
अब देखिए, एक ही धोखा नहीं है, इसमें और सारी धोखाएं हैं।
हम्म।
पहली बात ये धोखा, दूसरी बात है कि जो ऑलरेडी शिक्षक बने हुए हैं, जिन जो वेतनमान में पेमेंट ले रहे शिक्षक पढ़ा रहे हैं विद्यालय में, उन शिक्षकों को बीपीएससी में बैठा करके उन शिक्षकों के साथ साथ बिहार के तमाम वैसे बच्चे, वैसे विद्यालय के बच्चे जिन जो वहां से पास किए हैं, उनके साथ भी धोखा किए हैं।
हाँ। हाँ। हम्म।
क्योंकि एक तो ये बीएड का सीट खा गए, बीएड का रिजल्ट देके डीएलएड का सीट खा गए।
हम्म।
दूसरा उस टीचर को जो है उस विद्यालय में बीपीएससी रिजल्ट देकर उसको खा गए।
हम्म।
ये एक टीचर को दोबारा टीचर बनाने का क्या फायदा? एक शिक्षक को दोबारा बीपीएससी के माध्यम से क्या फायदा? सरकार जब इतना टीचर बने हुए उनको बहुत सारे ट्रेनिंग वगैरह करा रहे हैं, दक्षता परीक्षा सब चीज पास करा रहे हैं, सारा चीज, तो ऑलरेडी टीचर के लायक है।
बिल्कुल ये बिल्कुल, बिल्कुल।
लेकिन आज जो है एक तरफ देखिए के के पाठक जो है कड़ी निगरानी करते हुए बिहार में जो है जहां पर सीट खाली है, शिक्षक नहीं है, वहां पर शिक्षक भर्ती कर रहे हैं।
हम्म, हम्म।
इधर से नीतीश कुमार अपनी दोहरी नीति के तहत वहां से विद्यालय में जो टीचर बने उसको खींच खींच कर बाहर कर रहे हैं, तो अपना सीट भर रहे हैं।
बाहर कर रहे हैं।
यानी कहने का मतलब देखिए यहाँ पर पहला तो वो बीपीएससी से ले लिए हैं, और ये नीतीश कुमार और तेजस्वी सरकार ये बहुत कुटीचाल है, कुटीचाल कुटीचाल के तहत जो है ना बहुत कर रहे हैं ये चीज।
अच्छा।
पहला तो ये आ, क्या कहते हैं, ये तो 10 लाख जो आ, रोजगार दे रहे हैं बात के, तो उसको भरने के चक्कर में और राजनीति के चक्कर में सब चीज को भूल गए।
10 लाख रोजगार की बात हुई थी।
सब चीज को भूल गए हैं।
ये सारा चीज़ चौपट हो रहा है।
सारा शिक्षा विभाग को जब एक तरफ से के के पाठक ठीक कर रहे हैं तो इधर से ये कुरेद कर उसको अपना कर रहे हैं, अपनी अपनी दाव खेल रहे हैं। 2024 के चुनाव जो है अभी जो है डायरेक्ट यदि राजकर्मी का दर्जा सभी को दे दिया जाता, देखिए ऐसा नहीं कि नहीं, नीतीश कुमार 15 अगस्त को मंच से स्पष्ट रूप से भाषण दिए थे और स्पष्ट रूप से शिक्षकों को बताए थे कि सभी को राजकर्मी देंगे।
हम्म, हम्म।
चलिए एक इंजन, एक इंजन ये है नीतीश कुमार, तो दूसरा इंजन तेजस्वी यादव जो उप मुख्यमंत्री है, ये मैनिफेस्टो में लागू किए थे स्पष्ट रूप से कि हम राजकर्मी को, राजकर्मी का सभी को दर्जा देंगे।
दिया जाएगा। तेजस्वी जी। हाँ, हाँ।
जब दोनों जब ये कह दिए थे, सारा चीज कह दिए डबल इंजन की सरकार, तो आज क्या है?
ये यही घोटाला है आप कह सकते हैं क्योंकि बीपीएससी कहती है सबसे अच्छा एग्ज़ाम माना जाता है बीपीएससी का और बिहार सरकार में बिहार में बीपीएससी सबसे बड़ी एग्ज़ाम होती है। और बीपीएससी अगर ये गलती कर रही है तो समझ सकते हैं कि कितना बड़ा मिस्टेक हो रहा है बिहार में। क्या बीपीएससी ये गलती कर रही है?
दूसरी बात ये है दूसरी बात ये है कि जहाँ जो कल काउंसलिंग कराने के लिए गए थे, तो उसमें वहाँ पर वॉच किए ये चीज़ को कि वहाँ पर बहुत सारी ऐसी स्टूडेंट थी कि जो कि बिहार की नहीं थी, बस दूसरे-दूसरे स्टेट से आई हुई थी।
हाँ। हाँ।
यहाँ पर तो महिला के सीट पर भी आरक्षण के नाम पर इतना सारा धांधली हुआ है, जिसका कोई जवाब नहीं है। अगर बहुत सारा धांधली ये हुआ है कि जैसे कि यहाँ की मूल निवासी है जो ओबीसी वगैरह बना कर के जो भी आरक्षण का दावा करती है, तो वो आरक्षण का दावा तो बस सिर्फ़ बिहार के स्टूडेंट को मिलना चाहिए था ना।
क्या धांधली?
अब जनरल सीट पर आती है जो दूसरे स्टेट का जो भी है हाँ।
डोमिसाइल जो हटा है तो दूसरे वाले जनरल में आते हैं।
हाँ, तो दूस ठीक है, दूसरे वाले को ले रहे हैं तो कोई से उससे कोई परेशानी नहीं है। वो आप जनरल में रखेंगे ना, कुछ अ, मतलब कि सीट कुछ परसेंट पर आप उसको देंगे। ये नहीं कि बिहार के मूल निवासी पढ़ पढ़ कर के एग्ज़ाम पास करके बैठे रहे और बाहर-बाहर का आकर के गलत फर्जी डॉक्यूमेंट्स लगा के ओबीसी बनवा कर के और वहाँ आकर के जॉब एकदम से ये तो बहुत ही सारा है वहाँ पर।
अच्छा ये भी देखने को मिला आपको? आप लोग देखे?
हाँ, कल देखे भी हम जहाँ से गए थे जिस सेंटर पर कल सुपौल में गए थे काउंसलिंग करवाने के लिए, तो वहाँ पर बहुत सारा यूपी सब का अ, स्टूडेंट सब आया हुआ था।
कहाँ पे गए थे आप करवाने? अच्छा। फर्जी डॉक्यूमेंट बनवा के।
फर्जी तो होगा ही क्योंकि ओबीसी वगैरह जो भी बनवा लड़की लोग जो जो भी थी, सब ओबीसी सब बना कर के कर रही तो सब यूपी का तो यहाँ पर नहीं रह रही होगी।
हाँ। सही बात है।
अब यूपी से यूपी घर है उसका यूपी में और ओबीसी उसका बना है बिहार में, तो आप ही सोच लीजिए ना कि कैसे करके बनाया होगा।
ये भी दिक्कतें आ रही है। बाकी अभी आपने देखा कि कैसे बीएड वाले का कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट में अभी लड़ाई ही चल रही है, सुप्रीम कोर्ट में मसला फंसा हुआ है, लेकिन यहाँ पे बीएड वालों का भी कुछ बीएड वालों का भी रिजल्ट हो रहा है। तो सीधा आप समझ सकते हैं ये सॉफ्टवेयर की गलती नहीं है, ये मनसा है, ये बीपीएससी वालों का मनसा गलत है, क्योंकि जल्दबाजी में अभी मनीष जी ने बताया कि कैसे ट्रेन चलाया जा रहा है, बिना पटरी का ट्रेन चलाया जा रहा है। ये सही में बिना पटरी का ट्रेन चला चलाने की कोशिश की जा रही है यहाँ पे। क्यों? क्योंकि 2024 और 25 में चुनाव है बिहार में। 2024 में अभी लोकसभा चुनाव 2025 में बिहार की विधानसभा चुनाव है, शायद इसी को लेके वोट बैंक के कारण शायद ऐसा किया जा रहा हो। बाकी और आपको क्या लगता है आप हमें कमेंट के माध्यम से बताएं। और क्या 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 बोल रहे
देखिए, एक चीज़ और है सरकार के पास, जैसे कि अभी जो 1 टू 5 का जो एग्ज़ाम लिए थे, विज्ञापन दिए थे, तो इसमें जो है 6 टू 8 मतलब बीएड और डीएलएड दोनों का था, होने का बहाली था, तो एग्ज़ाम का लेवल वैसा रखा गया दोनों का, बीएड और डीएलएड दोनों का, क्योंकि डीएलएड का एलिमेंट्री लेवल का एलिमेंट्री लेवल का उसमें जो है ना एजुकेशन लेवल का पढ़ाई होता है, तो दोनों का एक बीच का जो है रखा गया और उससे भी ज़्यादा ऊपर का जो है सवाल सब था।
हम्म, हाँ,
बहुत जो है बहुत अच्छा क्वेश्चन हम देखे थे, बहुत टफ सवाल सब था बीपीएससी में। तो हमको लगता है सरकार को जो है ना 1 टू 5 में जिस प्रकार से अगर गलती, सरकार एक गलती सुधार सकती है।
हम्म, कैसे
कैसे सुधार सकते हैं हम बता रहे हैं कि 1 टू 5 में जो बीएड अभ्यर्थियों का जो रिजल्ट हुआ है, उसको 6 टू 8 का वैकेंसी में डायरेक्ट उसको जो इस रिजल्ट के माध्यम से उसको बहाली कर देना चाहिए।
अच्छा, लेकिन नहीं, सुधार तो सकती है, लेकिन दिक्कत यहाँ आ जाएगी ना, क्योंकि कुछ ही ऐसे बीएड वाले हैं जिनका रिजल्ट आया है, सारे का तो आया नहीं है।
इससे भी सरकार को सुधार सकती है।
हाँ, तो उसका कर देना क्योंकि बीपीएससी उस लेवल का आप तो इतना ईज़ी भी सवाल नहीं लिए पूछे थे। आप तो लेवल का अच्छा क्वेश्चन पूछे थे और जब हम जो भी स्टूडेंट 6 टू 8 और 1 टू 5 दोनों पास है, जो भी बीएड के अभ्यर्थी हैं, 6 टू 8 पास है, तो उसको सरकार को इस चीज़ पर मतलब संज्ञान लेना चाहिए कि उसको डायरेक्ट करे बहाली। क्योंकि मान के चलिए आप इतना टफ एग्ज़ाम लिए हैं, इतना पैसा बर्बाद हुआ, उतना समय इन्वेस्ट हुआ। अब ऐसा नहीं है कि इतना 6 महीना में 2019 से लेकर के अभी तक हम पास करते आ रहे हैं, इतना दिन से वेट कर रहे हैं कि बिहार में टीचर बनेंगे, जॉब होगा।
बिल्कुल बिल्कुल
बहुत सा सारा आदमी अपना सपना को ये दबा करके रखते हैं, चलो टीचर बनेंगे, चु कुछ भी जॉब लगेगा, आदमी बहुत मतलब सपना देखता है।
बिल्कुल सही बात है। बाकी आपका तो रिजल्ट आ गया, आप चाह रही हैं कि आ, मुझे नौकरी दे दिया जाए, लेकिन बहुत ऐसे भी अभ्यर्थी हैं जो बीएड का रिजल्ट ही नहीं आया है। बाकी मसला आज ये था, मैं बात ये करना चाह रहा था कि डीएलएड का जब आपने कहा कि डीएलएड का रिजल्ट देंगे, डीएलएड का फेथफुली रिजल्ट देंगे, 100% अच्छा अच्छे तरीके से रिजल्ट देंगे, आपने डीएलएड वाले इस रिजल्ट में भी आपने धांधली किया। आपके आपने कैसे धांधली किया, अभी लाइव एक स्टूडेंट से आपको मैं सुनवा रहा हूं कि कैसे बीएड वाले का भी उसी बीच से रिजल्ट आ जा रहा है। तो समझ सकते हैं, जब लाइव मैं आपको दिखा रहा हूं, लाइव में आपको प्रूफ दिखा रहा हूं, तो ऐसा ऐसा बिहार में कितने सारे स्टूडेंट होंगे जिनका भविष्य चौपट हो गया है। बाकी इस पे आपकी क्या राय है हमें कमेंट के माध्यम से बताएं, और अगर आपके आसपास भी कोई ऐसे स्टूडेंट हैं तो आप हमें कमेंट में बताएं। बाकी देखते रहें SM News Live. मैं हूं रिंकेश, धन्यवाद।